धाकड़ खबर, बेखौफ जुबां, बेबाक अंदाज।
धाकड़ खबर के न्यूज़ से मैं आपके साथ हूं अकरम रईस खान। लगता है जीत फिल्म के वो हीरो बन गए हैं देश के गृह मंत्री अमित शाह। जी हां, ध्यान से सुनिए, थोड़ा गौर से सुनिए। लगता है जीत फिल्म के वो हीरो बन गए हैं देश के गृह मंत्री अमित शाह, जो अपनी प्रेमिका यानी करिश्मा कपूर द्वारा शादी से इनकार करने पर सन्नी देओल के रूप में कहता है, धमकाते हुए बोलता है कि अगर इस दरवाजे पर, इस दहलीज पर कोई बारात आई तो वो लाशों पर लाशें बिछा डालेगा। जी हां, लाशों पर लाशें बिछा डालेगा। ठीक उसी तरीके की भाषा का प्रयोग करते हुए देश के गृह मंत्री अमित शाह ने कहा है कि अगर कर्नाटक में सत्ता परिवर्तन हुआ, यानी अगर कर्नाटक में बीजेपी की सरकार चली गई और कांग्रेस सत्ता में आ गई, तो वहां दंगों पर दंगे हो जाएंगे। जी हां, वहां दंगों पर दंगे हो जाएंगे। कैसे इस पूरे घटनाक्रम को देखा और समझा जा सकता है और किस तरीके की चीजें अभी तक सामने आई हैं, कांग्रेस इस पूरे मामले में क्या करती हुई दिखाई दे रही है और भोंपू मीडिया और उसके दलाल चाटुकार दंगाई पत्रकार किस तरीके से अपनी जबान तराशी कर रहे हैं या उन्हें चुप रहने का हुक्म सुना दिया गया है। हर पहलू से आपको रूबरू कराने की कोशिश करेंगे, लेकिन उससे पहले बात कर लेते हैं भारतीय जनता पार्टी के एक दंगाई विधायक की, यानी जो जितना बड़ा दंगाई वो उतना बड़ा भाजपाई। वीडियो देख लीजिए,
थोड़ी देर बाद बीजेपी विधायक वहां पहुंचे। इसी दौरान उन्होंने कहा कि विधायक ने पुलिस को धमकी दे दी, मैं चाहूं तब दंगे करवा सकता हूं।
આ જો હું જો કેમ ને તો હમણાં હુલ્લડ થાય, હુલ્લડ બોલશે, હુલ્લડ થાય. હું તંત્રને, હું તંત્રને, તંત્રને હું ટેકો, હું તંત્રને ટેકો આપું એટલે કોઈને જરાતો નથી.
देख लिया आपने वीडियो। वीडियो को छोटे मोटे न्यूज चैनल का नहीं है, आज तक का ये वीडियो बताया जा रहा है या सीधे तौर पे दिख रहा है। और इसमें बताया जा रहा है कि बलसाड़ एक जिला है, वहां से भारतीय जनता पार्टी का एक विधायक है जिसका नाम है भरत पटेल। वो सीधे पुलिस वालों को धमका रहा है कि मैं दंगा करा सकता हूं। आरोप लगाया जा रहा है कि कोई शोभा यात्रा निकल रही थी और उस दौरान पुलिस ने उन्हें रोकने की कोशिश की तो उसने कहा कि वो दंगा करा सकता है। आप तो जानते ही हैं कि गुजरात दंगों की भूमि बन गया है 2002 के बाद, और उसके बाद से कौन लोग सत्ता में बने हुए हैं और अमित शाह जो देश के गृह मंत्री हैं वो भी गुजरात से ही आते हैं। तो जहां गुजरात का ये छुटभैया विधायक भरत पटेल कह रहा है कि दंगे करा सकता है, तो उसी राज्य से आने वाले अमित शाह को तो सुप्रीम कोर्ट ने ऐसे ही मामलों में तड़ी पार कर दिया था। वह देश के गृह मंत्री हैं, इन दिनों कर्नाटक पहुंचे हुए हैं। कर्नाटक में आप जानते हैं 10 मई को मतदान होना है, 13 मई को चुनावी नतीजे आएंगे। हर हथकंडा अपनाकर भारतीय जनता पार्टी यहां डाके के दम पर लूटी गई अपनी सत्ता को बचाने की कोशिश कर रही है। जेडीएस और कांग्रेस के विधायकों से इस्तीफा दिलवाया गया, उन्हें पहले मुंबई में ले जाकर होटल में कैद कर लिया गया, फिर यहां पर सत्ता हथिया ली गई। उस हथियाई हुई सत्ता को बचाने की भरसक कोशिश की जा रही है, लेकिन जो 40% कमीशन का यहाँ पे मुद्दा बना हुआ है, जो भ्रष्टाचार का मुद्दा यहाँ पे बना हुआ है, जो यहाँ इनके कुकर्मों का मुद्दा बना हुआ है, उसके चलते बहुत सारे इन्हीं के भोंपू मीडिया वाले ओपिनियन पोल दिखा रहे हैं कि सत्ता में नहीं आ रहे हैं। तो ऐसे में बौखला गए हैं और इनके पास एक मामला बसता है कि हिंदू मुस्लिम दंगे बवाल की बात करें। आप जानते ही हैं सुप्रीम कोर्ट में मामला पेंडिंग पड़ा हुआ है चार फीसद मुस्लिम आरक्षण का, और सुप्रीम कोर्ट ने मुस्लिम आरक्षण खत्म करने पर नौ मई तक रोक लगा रखी है। लेकिन फिर भी हर भाषण में कहा जाता है कि हमने मुस्लिम आरक्षण खत्म कर दिया, लेकिन अब तो उससे एक कदम आगे जाते हुए कहा जा रहा है कि हम अगर सत्ता में नहीं आए और कांग्रेस यहाँ सत्ता में आ गई, यानी यहाँ सत्ता परिवर्तन हो गया, तो यहाँ दंगों पर दंगे का होंगे। कैसे, इस पूरे मामले को लेकर सुप्रिया श्रीनेत अपनी बात रख रही हैं, उन्हीं को सुन लीजिए।
गृह मंत्री अमित शाह जी ने कल कहा कि कर्नाटक के चुनाव का कोई मतलब नहीं है, कर्नाटक को मोदी जी के हाथों में सौंप दो। कर्नाटक कोई खिलौना है या कर्नाटक एक जीता जागता राज्य है जहां पर लोगों को हक है ये चुनने का कि उनकी सरकार कैसी होनी चाहिए, कैसे लोगों को वो सत्ता में देखना चाहते हैं। उसके बाद वो दो हाथ और आगे निकल गए। उन्होंने कहा कर्नाटक में अगर भाजपा हार गई तो दंगे होंगे। ये भाषा, ये शैली, ये धमकी गृह मंत्री की हो सकती है? ये किस तरह की बातें करते हैं? और आप कब समझिएगा कि कर्नाटक की एक संस्कृति है, परंपराएं हैं, तहजीब है और लोगों को ये हक है कि वो सुनिश्चित करें कि वो किसको जिताएंगे। ये अलग बात है कि जहां-जहां दंगे होते हैं वहां पर दंगाइयों को संरक्षण देने का और दंगाइयों को पोषण करने का काम भाजपा करती है। अंततोगत्वा हर दंगाई का लिंक कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी से जुड़ा पाया जाता है, चाहे वो राजस्थान हो, चाहे वो बिहार हो, चाहे वो देश का दूसरा कोई और कोना हो, बंगाल हो, हर दंगाई का लिंक अंततोगत्वा भाजपा से पाया जाता है।
सुन लिया आपने, सुप्रिया श्रीनेत ने कहा कि अभी तक तो जो है क्या-क्या बातें कर रहे थे और अब उससे एक कदम आगे जाकर दंगों की बातें कर रहे हैं। मैंने आपके सामने पृष्ठभूमि रख दी कि जब भैया गुजरात का एक छोटा सा विधायक ऐसी बात कर रहा है तो ये तो गृह मंत्री हैं और सुप्रीम कोर्ट ने इनके साथ क्या हाल किया था, क्या इन पर कार्रवाई की थी, ये देश ही नहीं पूरी दुनिया जानती है। और गुजरात के दंगों के बाद से पूरे देश के अंदर गुजरात के जो फार्मूले हैं, गुजरात के अंदर जो प्रयोगशाला इन्होंने बनाई थी, जो एक्सपेरिमेंट उन्होंने किए थे, वो हर जगह करने का प्रयास किया जा रहा है। उत्तर प्रदेश के मुजफ्फरनगर में भी यही सब किया गया और उसके बाद से लगातार ये वहां की सत्ता पर काबिज हैं। इस पूरे मामले को लेकर रणदीप सुरजेवाला पुलिस के पास पहुंचे, उनके साथ कांग्रेस के नेता भी थे और उन्होंने जो है अमित शाह के खिलाफ एफआईआर दर्ज कराने के लिए तहरीर भी दी है। सुन लीजिए रणदीप सुरजेवाला।
We have given a FIR against Union Home Minister Shri Amit Shah to be lodged in the High Grounds Police Station and action to be taken against Shri Amit Shah for spreading hatred, for spreading hatred among classes and religions, for disrupting the harmony of the peaceful state of Karnataka, for committing corrupt practices, for knowingly making false statements, and for attempting to malign the Indian National Congress.
Shri Amit Shah on 25th of April made very scandalous statement during campaigning. He made fake and false statement which has become the narrative of the BJP, saying that if Congress comes to power, there will be communal riots.
सुन लिया आपने, रणदीप सुरजेवाला को बता रहे हैं कि एफआईआर दर्ज कराने के लिए तहरीर दी गई है। तो ये दंगों वाली बात देश का वो गृह मंत्री कर रहा है जिसके जिम्मे पूरे देश के अंदर शांति व्यवस्था स्थापित करने की जिम्मेदारी है। ये संयोग है, प्रयोग है, क्रोनोलॉजी है। क्या चुनाव से पहले कोई दंगा बवाल करा दिया जाएगा और फिर एक हंगामा खड़ा किया जाएगा कि देखो अगर कांग्रेस सत्ता में आई तो फिर और दंगे बवाल होंगे। जैसा कि हम जानते हैं कि पिछले काफ़ी समय से कर्नाटक में दुनिया भर के नाटक किए जा रहे हैं। यहीं से हिजाब विवाद शुरू हुआ, यहीं पर विवाद शुरू हुआ हलाल और झटका मीट का, यहीं पर विवाद शुरू हुआ कि धर्मस्थल के बाहर मुसलमान को पार्किंग नहीं लगाने दी जाएगी, यहाँ पर दुकानें भी नहीं लगाने दी जाएगी। हरे रंग से बने हुए बस स्टॉप को यहाँ पे मस्जिद बता दिया गया, हरे रंग से पुते हुए रेलवे स्टेशन पर भी यहाँ विवाद खड़ा किया गया। कभी यहाँ टीपू सुल्तान के नाम पे नफरत फैलाई जाती है और कभी यहाँ पर कुछ और मुद्दा निकाल कर लव जिहाद, लैंड जिहाद और ना जाने क्या क्या मुद्दे उठाकर यहाँ बवाल काटा जाता है। अब उसमें दंगों का जिक्र किया गया है। ये खबर बढ़ रही थी, मुझे लग रहा कि आपके सामने रखें। अच्छी बुरी जो भी लगी हो कमेंट्स के रूप में आप लोग अपनी राय दे सकते हैं, खबर को लाइक कर सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा हमारी खबरों को शेयर कर सकते हैं। फिर ऐसे ही किसी सुलगते हुए या उलझते मुद्दे लेकर मैं आपके सामने हूँगा हाजिर। फिलहाल अभी मुझे नहीं इजाज़त।